कि इससे क्या होता है हम हमारे ड्रील के बीट में धार रहते हुए भी बहुत जो जो सदावाना पड़ता है लकडी में होल करने के लिए बहुत ताकत लगानी पड़ती है जबके इसा में अबसकार वेलकम बेक्ट में चनल सी टेक वहनी चास आज हम बात करेंगे ड्रील बीट के बारे में ड्रील बीट जैसा कि जैसे कि माँ टूड़ जाती है आदे से तो अकसर क्या करते हैं हमारे कर्पेंटर भाई उसको दुबारा यूज में लेते हैं या तो उसको दार लगाने के लिए जो शिल्ह फोर्त दहार लगाने वाली होती है उसे रगणा के लगाते हैं अकसर क्या होता है कि जैसा फर्सी हो गया चूँडबित इस उल्चेilt हाई फनीशका कि रच्चाहाब मैं आज आपको बताऊंगा छिव एंपका जो बेर्ल का टूटा हूँग इसको दोग 2 उसको आप वीडियो बने रही है और देखिए कांटिनी वाज कीजिए वीडियो कर सकी पूरिया जब बात करेंगे कि यह डिल बीट के बारे में अक्सर इसकी दार चली जाती है तो हमारे नए कर्पेंटर होई क्या करते हैं इसको दार लगाते हैं कलद लग तरीके से कर दो कर दो क्या होता कि हमारी जो अस्तरी के सिल्ली होती है इसका भी प्लीक करते हैं तो क्या होता है जब भी धार लगाते थे सिल्ली में गडे पढ़ जाते हैं अग्सक्त प्रॉस्टी खराब हो जाती है और भी हम और बरहुत लगने पाता है तो आज हम बात करेंगे आपको धार लगाने के नए हैं औरने बारे मात्याह दिश्क को भी बोलते हो सभी i zwar सिर्ली जोक्तिन इधार कर दो तो हम देगा नहीं तरीक है दहार लगाने में हैं बारे बात करेंगे और अब पץ अगभर वो इसली जो मसीन में चलाने वाले होती है अगर आपके पास ना हो तो इमर्जिंसी में आपका इसे धार लगा सकते हैं उसके पहले हम बात करेंगे इस बीट के बारे में अभी देखिए जो धारे हैं इधार लगाई गई है तो बहुत से करपंटर क्या करते हैं इधार को आगे वाले सीरे को न कर देते हैं और पीछे वाले सीरे को उठा देते हैं इससे क्या होता है हम हमारे ड्रील के बीट में धार रहते हुए भी बहुत जोर जो सबाना पड़ता है लकडी में होल करने के लिए बहुत ताकत लगानी पड़ती है जबके इसा नहीं करना चाहिए जब भी धार कि सेम दुसरे वाले जो फॉल है इसमें भी आगे वाला जो हिसा है तुड़ा उठा होना चाहिए और पीछे तरह पुला डाउन रहना चाहिए और जभी भी धार लगाए इसको धार लगाने लिए कम से कम आपको वहीं रूस करना पड़ेगा कि अंदर याद धार लगाएं तो बेटर तरीके से आसानी से लकड़ी के अंदर चली जाएगी और इससे आपको होल करने में कोई प्रसाइन नहीं होगी आपको तागत लगाने बिल्कू ज़रूत नहीं था लगाने के बाद में और यह वाला जो हिसम में बताया हम ट्रेक आगे वाले हिसा कभी जुका अगधार नहीं लगाएं अलाकि थोड़ी सी यह उठी होनी चाहिए कम से कम आधा है में पीशे वाले सीरे से कभी भी दियान देना चाहिए तो आईए हम आपको धार लगा कर दिखाते हैं अगर आपके परस कोई भी सुद्धाना हो जैसे कि हम अधार लगाने से तो आप सिल्ली का प्रियोग ना करें इमर्जेंसी काम चला सकते हैं लेकि हमारा दार प्रोपर तरीके से लगने ही पाता है आज हम बताएंगे नए तरीके से लगाने के लिए जो आपके पास महान लेजिए और डिक्स वाली जो पत्थर है जो मसीन दार लगाते हैं वो अगर नहीं हो तो इस ग्रेंटर मसीन के सायता से अधार लगा सकते हैं यह हमारा डिक्स पेपर है कोई भी नंबर का हो बेसक रहे कि यह नहीं नहीं हो यूजट हो तो अच्छा है कि मुने अगर पेपर रहे का तो खराब हो सकता है तो देखिए दोस्तों मैंने किस तरह से दार लगा लिया प्रवपर जैसे में बख बताया था यह पीछे वाला ही साडाउन है आगे वाला थोड़ा सा उठा हुआ है सेम दूसरे वाले में भी पीछे वाला डाउन है आगे वाला सीरा थोड़ा सा उठा हुआ हुआ है कि ध्यान रखें कि मैंने वीडियो आपको स्विश्वाने के लिए बनाया है अगर जब भी आधार लगाने थोड़ा पानी साथ में रखें क्योंकि दार लगाने में थोड़ी सी गरम हो जाती है तो गरम होने के बाद में तुरण तो पानी में डाल देता कि इसका टेंपर न जाए तो इस तरह से आप अपने बीट को यूज कर सकते हैं जब भी धार खराब हो जाए दार लगा करके आप इसे विश्वास कर सकते हैं अगर बाइद आपका बीट टूट भी गया हो यहां से तो भी आप इसको यूज मिले सकते हैं और दूसरा नाय बीट खरेंए की होगा कि आपका फालतू का वैसा खर्च करने से बच जाएगा तो वासा करता हूं कि यह ट्रीक आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर इसे लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल में नए है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और साथ मे अब हम वीडियो अप्लोड करेंगा सबसे पहले आप तक कौशी का तो ग्राइज वीडियो देखने के लिए देने वाद़ कुआ कि अ पर आप कि अ